हेलो दोस्तों, welcome back to harmonica. और आज की इस Video में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सोया चिली की रेसिपी। बहुत इजीली ये रेसिपी बनेगी, तो चलो आज की इंटरेस्टिंग रेसिपी जल्दी से स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं जैसे कि देख सकते हैं मैंने पानी गर्म कर लिया है और जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा एक कप मैंने सोयाबीन इसके अंदर डाल दिया है। पाँच मिनट लगता है सोयाबीन को अच्छे से पकने में, तो अच्छे से हमें पका लेना है। पकाने के बाद इसे हम वाटर जो है स्ट्रेन कर लेंगे। स्ट्रेन करने के बाद जैसे कि देख सकते हैं हल्का सा मैं प्रेस कर रही हूँ ताकि एक्सेस वाटर जो वो सोयाबीन के अंदर है वो भी निकल जाए और इसके बाद हम इसे साइड में रख देंगे। इसके बाद मैंने एक दूसरा पैन ले लिया है, इसके अंदर दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है, साथ में दो चम्मच बटर डाल रही हूँ। और इसे जब ये अच्छे से एक बार मेल्ट हो जाएगा और गर्म हो जाएगा, इसके बाद हम आगे के इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर फाइनली चॉप्ड गार्लिक डाल रही हूँ, एक चम्मच जैसा डाल रही हूँ और इसे मैं हल्का सा लाइट ब्राउन कलर होने तक पका रही हूँ। तो एक मिनट में ये आसानी से हो जाता है। इसके बाद हाफ फाइनली चॉप्ड अनियन मैंने इसके अंदर डाला है, इसे भी एक मिनट तक के लिए पकाऊंगी। हल्का सा लाइट ब्राउन कलर आ जाएगा, इसका मतलब हमारा अनियन एंड गार्लिक रेडी है। इसके बाद इसके अंदर दो चम्मच मैंने शेजवान सॉस डाला है, साथ में एक चम्मच मैं soya सॉस डाल रही हूँ, एक चम्मच विनेगर डाल रही हूँ और दो चम्मच टोमेटो सॉस डाल रही हूँ और इसे भी मैं एक मिनट के लिए पका ले रही हूँ। इस टाइम जो कुकिंग होगी आप इसे हाई फ्लेम पे ही करें क्योंकि हम चिली बना रहे हैं इसी की वजह से। इसके बाद हल्का सा नमक डाल रही हूँ, साथ में एक चम्मच जैसा पेपर पाउडर। नमक ध्यान से डालें क्योंकि सॉस में ऑलरेडी नमक होता है और इसे भी एक बार हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसके अंदर मैंने हाफ फाइनली चॉप्ड अनियन डाला है, साथ में कैप्सिकम डाल रही हूँ, साथ में कैरेट डाल रही हूँ और इसे भी मैं दो मिनट के लिए पकाऊंगी। आप जो फ्लेम है वो हाई में ही रखें। इसके बाद हल्का सा मैंने इसके अंदर पानी स्प्रिंकल कर दिया है, अराउंड चार से पाँच चम्मच। और इसके बाद हमारा जो बॉइल्ड सोयाबीन है वो इसे हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे मैं दो मिनट तक के लिए इसके अंदर सौते करूँगी। हमारा ऑलरेडी सोयाबीन पका हुआ है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसे बनने के लिए। और इसके बाद फाइनली हम क्या करेंगे, इसके अंदर एक चम्मच जैसा सेसमे सीड डाल देंगे। सेसमे सीड डालने से हल्का सा नटी फ्लेवर आता है, तो इसी की वजह से आप चाहें तो डाल सकते हैं और नहीं है तो आप स्किप कर सकते स्किप कर सकते हैं। इसके बाद एक बार मैं इसे मिक्स कर लूँगी और हमारा जो डिश है वो बिल्कुल भी रेडी हो चुका है। जैसे कि देख सकते हैं इसमें फ्राइंग की कोई ज़रूरत नहीं है, आप बॉईल करके ही सोयाबीन चिली आसानी से घर में बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है और साथ में क्विक भी है। तो अब हम इसे गार्निश सर्व कर लेते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं कितना ही अच्छा ये दिख रहा है। हल्का सा सेसमे सीड और मैं इसके ऊपर डाल दे रही हूँ और हमारा डिश है वो बिल्कुल भी रेडी है। तो I hope आज की ये रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी। अगर आई तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कैसी लगी आप सबको। तो चलो अब हम मिलते हैं अपनी अगली रेसिपी में। बाय दोस्तों।